स्वतंत्रता सेनानी गोदावरी पारुलेरकर जिनका जन्म 14 अगस 1907 को हुआ था वे ब्रिटिश राज के खिलाफ चात्र आंधोलन में सक्रिय रही 1932 में सत्या ग्रह में भाग लेने के लिए ब्रिटिश सरकार ने उन्हें सजा दी गोदावरी महराष्ट्र की पहली महिला विधीसना तक थी 1932 में जेल की सजा काटने के बाद गोदावरी ने भारत सेवक समाज में शामिल होकर मुंबई में समाज सेवा शुरू कर दी गोदावरी ने दादरा और नगरहवेली को पुर्तगाली शासन से मुक्त कराने के लिए सशस्त्र संघर्ष का नित्रित्व किया वरली समुदाय के संघर्ष के लिए भी उन्होंने अपना जीवन समर्पित किया और अपने पुस्तक जेवा मानुस जगा हो तो मेसान दोलन को लिपि पद्ध भी किया 1961 में गोदावरी ने आधिवासी प्रगती मंडल की स्थापना की गोदावरी पारू लेकर अपने जीवन के अंत तक जनकल्यान के कार्यों में लगी रही